Hello friends, welcome you all in Jarvis campus. अब तक हमने सीखा कि मल्टीप्लिकेशन करना है अगर इंटीजर्स का तो वो कैसे कर पाएंगे, राइट। अभी यहाँ पे बात करते हैं कि प्रॉपर्टीज़, हमने बोला था कि प्रॉपर्टीज़ भी डिराइव करती है मल्टीप्लिकेशन ऑफ इंटीजर्स के लिए, तो कौन सी प्रॉपर्टीज़ होंगी? तो जैसे हमने सब्ट्रैक्शन और एडिशन के लिए जो प्रॉपर्टीज सीखी थी वो तो है ही, और उसी के साथ एक दो नई प्रॉपर्टी कौन सी है, वो क्या है यहाँ पे वो देखते हैं। सबसे पहले बात करें तो कि जो क्लोजर प्रॉपर्टी है वो तो है ही है, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो, फिर एक है मल्टीप्लाई बाय वन, ये दो नया प्रॉपर्टी है यहाँ पे। साथ ही साथ हमने जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सीखा था वो भी आएगा यहाँ पे, associative of multiplication of integer वो भी आएगा, और एक नया प्रॉपर्टी यहाँ पे आएगा डिस्ट्रीब्यूटिविटी, राइट। तो ये सभी प्रॉपर्टीज हम वन बाय वन जानेंगे। सबसे पहले बात करते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी के बारे में। क्लोजर प्रॉपर्टी तो कि उसके अंदर हम क्या करते हैं, तो कि क्लोजर प्रॉपर्टी के लिए हम इतना बोल सकते हैं कि वहाँ पे हम दो इंटीजर्स ले लेते थे और उसका एडिशन सब्ट्रैक्शन करते थे और एक नया हमें इंटीजर मिलना चाहिए, ऐसा हम बात करते थे। तो सेम थिंग कि दो यहाँ पे इंटीजर का जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एक नया इंटीजर हमें मिलेगा। यस, चेक करते हैं कि यहाँ पे हम आंसर, यहाँ पे दो इंटीजर ले लेते हैं पहले two and six, two and minus six लेते हैं। तो क्या टू एंड माइनस सिक्स दो इंटीजर ले लिए, दोनों का अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे। यानी कि पहले तो क्या होगा, तो कि सिर्फ जो नंबर है उनका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, यानी टू सिक्स आ ट्वेल्व आ जाएगा। अभी यहाँ पे देखो तो पहला वाला जो इंटीजर है वो पॉजिटिव है, सेकंड वाला इंटीजर नेगेटिव है, यानी कि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यानी कि आंसर जो है हमारा माइनस ट्वेल्व आएगा, राइट। अभी यहाँ पे देखो तो ये जो आंसर आया है माइनस ट्वेल्व, क्या ये इंटीजर है? तो यस, ये भी इंटीजर है। तो हमने यहाँ पे प्रूव कर दिया कि क्लोजर प्रॉपर्टी जो है वो मल्टीप्लिकेशन ऑफ इंटीजर्स के लिए डिराइव करती है। ओके, फिर हम यहाँ पे बात करते हैं कि हमने बोला था मल्टीप्लाई बाय ज़ीरो, या आपको याद था सेकेंड टाइप हमारा, तो यस, यानी कि हम यहाँ पे कोई भी इंटीजर ले लेते हैं उसको ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि समझो कि मैंने यहाँ पे सिक्स ले लिया, सिक्स को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ तो six multiply by zero, zero ही आएगा, राइट। अगर मैं ज़ीरो के साथ कोई इंटीजर को मल्टीप्लाई करता हूँ, यानी कि सिक्स को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई किया, अभी ज़ीरो के साथ कोई मल्टीप्लाई करता हूँ इंटीजर को, यानी कि zero multiply by minus seven कर रहा हूँ, zero multiply by minus seven, तो भी आंसर क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा ना। यानी कि हम बोल सकते हैं कि कोई भी इंटीजर हो उसको ज़ीरो के साथ अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा। और इसके लिए कुछ जनरल फॉर्म लिखना हो तो क्या लिख पाएंगे, a multiply by zero multiply by A multiply by zero is equals to zero multiply by A is equals to zero, यानी कि जो ए है यहाँ पे वो क्या होगा, इंटीजर होगा हमारा। इंटीजर को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करो या ज़ीरो को इंटीजर के साथ मल्टीप्लाई करो, आंसर तो ज़ीरो ही आने वाला है, राइट। थर्ड वाला प्रॉपर्टी क्या था हमारा, मल्टीप्लाई बाय वन, यानी कि कोई इंटीजर होता है उसको हम वन नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा, सेम आंसर आएगा। चेक करते हैं, थ्री को मल्टीप्लाई करते हैं वन के साथ, तो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि थ्री वन ज़ा थ्री होता है, राइट। तो यहाँ पे थ्री ही आंसर आएगा। पर अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि वन को मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ माइनस सिक्स के साथ, यानी कि one multiply by minus six करते हैं तो क्या आंसर आएगा, तो कि माइनस सिक्स ही आंसर आएगा। कैसे पता चलेगा, तो कि वन जो है उसको सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करो तो सिक्स वन ज़ा सिक्स हो जाएगा, और माइनस प्लस माइनस यानी कि आंसर माइनस सिक्स ही है। यानी कि यहाँ पे हम बोल पाएंगे कि कोई भी इंटीजर हो उसको वन के साथ मल्टीप्लाई करो या फिर वन को कोई भी इंटीजर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमारा सेम इंटीजर ही आएगा। यानी कि इन जनरल फॉर्म में इसको अगर हमें लिखना हो तो हम ऐसा कुछ लिख सकते कि a multiply by one is equals to one multiply by a is equals to a, right. यहाँ पे ए जो है वो कोई भी इंटीजर आप ले सकते हैं, राइट। तो यही था हमारा पहला तीन प्रॉपर्टी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है हमारे commutative property, associative property and distributive property, ये तीनों जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.